Hello everyone, this is Pawan Sharma and friends, I welcome you all to my channel. And guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Intraday Stocks के बारे में जो रहेंगे twelfth of May 2020 and the day would be Tuesday. चलिए बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में। But before that a small disclaimer that all these videos are for education purposes. और गाइज वीडियो को पूरा सुनिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो मैं आपको बताता हूँ, उनके रीजंस लेकर आता हूँ, इसीलिए कोशिश कीजिए कि पूरा वीडियो को ध्यान से सुनिए। मैं इतना फास्ट नहीं बोलता कि आप उसको ना समझ सकें, so please it's for your own benefit only, okay. और चलिए बात करते हैं रिकैप के बारे में। रिकैप में आज एच डी एफ सी लाइफ ने हमारा फर्स्ट टारगेट बाय की तरफ हिट किया है। पहले H D F C gap up open हुआ, फिर नीचे आया हमारे लेवल तक, फिर दोबारा राइज किया and that's where you have to enter. अगला था M F S L. M F S L ने दोनों साइड के जो है, अ, टारगेट थे वो बाय हिट किए। Both the target it hit for the buy side and, uh, sell side का उसने फर्स्ट टारगेट हिट किया। बात करें अगर एस्कॉर्ट की, तो एस्कॉर्ट में दोनों टारगेट हिट किए हैं बाई साइड में। एस्कॉर्ट रेंज में रहा और लेकिन अपने एंट्री लेवल के आसपास करता रहा और अचानक उसने फिर ब्रेकआउट दिया। और अदानी पोर्ट्स की बात करें तो hit hit both the targets on the buy side, okay. So ये था हमारा रिकैप। ये वो स्टॉक्स थे गाइस जो मैंने आपको अपने लास्ट वीडियो में, आ, आज के लिए प्रोवाइड किए, जो कि हमारा ट्रेडिंग रहा था मंडे के लिए। तो चलिए बात करते हैं आगे स्टॉक्स के लिए भी। पहले जानते हैं मार्केट डैशबोर्ड के बारे में। मार्केट डैशबोर्ड एक स्लाइड है जिसके ऊपर मैं आपको पूरे दिन का हाल बताता हूं इन वेरी ब्रीफ। जैसे निफ्टी ने आज 12 पॉइंट्स डाउन क्लोज किया। अगर आप नोटिस करें तो 98 पॉइंट्स पॉजिटिव ओपन हुआ था, उसके बाद 150 पॉइंट्स तक ऊपर गया था and after reaching to the height it could not sustain that level और नीचे गिर गया। अगर आपको याद हो, मैंने आपको अपनी जो निफ्टी वाली वीडियो में है उसमें आपको बताया था कि निफ्टी को 9450 के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए तभी वो पॉजिटिव फील करेगा, और अगर उसको अपने आप को होल्ड भी रखना है then तो उसको 9350 के ऊपर क्लोजिंग देना जरूरी है, तभी निफ्टी को हम आगे के लिए बाय की सोच सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ and we gave a sell. आपको नोटिस होगा मैंने आपको 9348 पे सेल दिया था and it almost, uh, fall like 100 points from there. बात करते हैं सेंसेक्स की, 81 पॉइंट्स डाउन, यूएसडी आईएनआर आज थोड़ा सा रुपी अप्रिशिएट किया है अचानक 2 रुपए के आसपास। अगर आप देखें ऑलमोस्ट लाइक 1 रुपी 70 पैसे के आसपास का अप्रिशिएट किया है। बैंक निफ्टी जो था वो सारा कल्प्रेट आज का बैंक निफ्टी था। आईसीआईसीआई बैंक जैसे मैंने कहा था मार्केट एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली रिजल्ट नहीं था, लेकिन कोरोना वायरस को देखते हुए मार्केट का जो सेंटिमेंट्स था वो एक्सट्रीमली डिफरेंट था, इसीलिए मैंने इसको नहीं पिक किया for any kind of trading because we never know which side the market will go in such condition. इसीलिए रिजल्ट्स वाले किसी भी स्टॉक को मैं जनरली पिक नहीं कर रहा हूं आजकल। लेकिन आज के जो मूवमेंट ने बताया वो ये बताया कि मार्केट जो है कोरोना वायरस इन सबसे थोड़ा सा ऊपर आ चुकी है and now they are back with earnings, कि उनका जो फोकस है वो वापस कॉर्पोरेट अर्निंग्स के ऊपर आ गया है। अब पूरे मार्केट की जो है होप जो है वो स्टिमुलस पैकेज पे टिकी हुई है, उसके अलावा there is nothing market has for now which I could say good news. Reliance के साथ में है, लेकिन रिलायंस का भी आज कोई ऐसा न्यूज़ नहीं मिला, but still it is still there. तो ये कह सकते हैं एक तरफ रिलायंस का है, लेकिन और हैवी वेट जो है थर्सडे को आई थिंक वेडनेसडे को मारुति, कोटक बैंक, इन सब का रिजल्ट भी आने वाला है, तो इसके ऊपर ध्यान रखिएगा कैसे। आज एफ आई ने बाई किया है 534 करोड़ का, एन आई डी आई ने सेल किया है 821 करोड़ का। आप मेरे से बार बार पूछते हैं कि हमें कैसे सपोर्ट रेसिस्टेंस फाइंड करना। देखिए आसान तरीका बता रहा हूं, आपको डार्ट स्टॉक डाउनलोड करना है। अगर आपका Upstox का अकाउंट तो आपको डार्ट स्टॉक डाउनलोड करना है, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में go to the daily chart और यहाँ पे राइट साइड में आपको दिखेगा शो आर एस लेवल, और सॉरी लेफ्ट साइड में आर एस लेवल आपको दिखाई देगा। और उसके बाद में आप जो भी चाहें, अगर आप नियर फ्यूचर चाह रहे हैं, आप इंडेक्सेस चाह रहे हैं निफ्टी फिफ्टी का, बैंक निफ्टी का, आप चाह रहे हैं सेक्टर्स वाइज कि ऑयल गैस में कौन कौन से हैं, रिटेल में कौन कौन से हैं, आप जिसका भी चाहें आप उसको यूज़ कर सकते हैं और आप उसका सपोर्ट लेवल चेक कर सकते हैं। जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको ये ऐसा दिखाई देगा, इसमें R one, R two, R three, लेकिन ये सपोर्ट्स हैं बेसिकली, ये पिवट पॉइंट्स नहीं है। इनको थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस नजर आएगा आपको पिवट पॉइंट्स में इनमें, इसीलिए मैंने इसको आपको बता रहा हूँ। जो आपका करंट लाइन है, जो ब्लू लाइन है, बस बाकियों का आप हटा सकते हैं बेशक, ब्लू लाइन को फोकस कीजिएगा कि ब्लू लाइन कहाँ पे है करंट में। आप अपर ग्रीन और लोअर रेड को इग्नोर कर सकते हैं and just by focusing on this blue line आपको करंट सपोर्ट और करंट रेजिस्टेंस दिख जाएगा, तो आप यहाँ से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और गाइज मार्केट जब ऊपर जाती है आपको डर लगता है कि कहीं मेरे से मेरा जो एंट्री मिस नहीं हो जाए, नीचे गिर रहा होता है तो आपको लगता है कि अगर आपने अभी एंट्री नहीं लिया तो कहीं मिस ना हो जाए। इसको कहते हैं FOMO, fear of missing out. ये आपको एक पेशेंस ट्रेडर बनने से हमेशा रोकता रहेगा और रोकता आया है। अगर आपको इससे आगे बढ़ना है तो आपको इसको अभी कट डाउन करके you have to move on with that. और जब आप मूव ऑन करते हैं तो आपको हमेशा याद रखना है कि आपके जो टारगेट्स होते हैं वो रियलिस्टिक होने चाहिए, which means आपका जो कैपिटल है उसका अगर आपको वन टू टू परसेंट भी अगर हर रोज मिलता है, think of a very You can say most powerful trading आप कर रहे हैं और वेरी प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग आप कर रहे हैं। लेकिन नुकसान कहाँ होता है? आपके जो लॉसेस का टारगेट है वो बहुत बड़ा होता है। So try not to lose money in the market. आप इस चीज़ को गांठ बांध लीजिए and you will be able to make money in coming time. बात करते हैं पहले स्टॉक के बारे में। हमारा फर्स्ट स्टॉक है रिलायंस इंडस्ट्रीज के। रिलायंस इंडस्ट्रीज को आप देखिए, जब से ये बॉटम आउट हुआ था तब से लेके 80% का राइज कर चुका है और आज फाइनली उसने, न्यूज़ नहीं था, ऐसा था कि आज इन्वेस्टमेंट न्यूज़ आने वाला है, but still news is there, लेकिन उसने एक ग्रेवस्टोन डोजी बनाया है 80% राइज करने के बाद में। तो या तो आप इसको अभी सेल कर सकते हैं intraday के लिए, नहीं तो जैसे ही इसका इन्वेस्टमेंट पूरा हो जाता है इमीडिएटली इसको सेल कीजिएगा, एक बड़ा फॉल आपको देखने को मिलेगा। You have to keep that in mind. लेकिन intraday में अगर आपको सेल करना है और बाय करना है तो आप intraday में इसको सेल करेंगे, बाय करेंगे अबाउ 1590 के ऊपर। स्टॉप लॉस रहेगा 1575 का, पहला टारगेट रहेगा 1605, सेकंड टारगेट 1620 का। And if in case Reliance break 1560, sell it with a stop loss of 1575. Your first target will be 1550, second target 1535 का रहेगा। And guys, if you want live support in the live market through me, तो आपको मुझे ज्वाइन करना पड़ेगा मेरे Telegram Channel के ऊपर। आज हमारा ऑन कॉस्ट निकले हैं, स्टॉप लॉस नहीं हुआ है, मैक्सिमम प्रॉफिट जो हमें हुआ वो हुआ हमारा लास्ट के निफ्टी के कॉल में। मार्केट ऐसा ही होता है, अगर आप ये एक्सपेक्टेशन लेके आते हैं कि आज मुझे इतना कमाना है तो कभी वो पूरा नहीं होगा। आप उसको अर्न करने के लिए ज़्यादा रिस्क लेना पड़ेगा। इसीलिए जब भी आप कभी मार्केट में आते हैं, come with an expectation of 1 to 2% only, और हमारा टारगेट भी वही रहता है। And if in case you want to join us, then the link is in the description box, otherwise search for our Telegram name and you can join us without any charge. आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा है भारती इंफ्राटेल का। जो पहली स्लाइड थी हमारी, जब मैंने कहा था आपसे कि पूरा वीडियो सुनिएगा, तो इंफ्राटेल को क्यों पिक किया है? इंफ्राटेल में 3 दिन से लगातार बाइंग चल रहा है, लेकिन डिलीवरी परसेंटेज बिल्कुल नील है, ऑलमोस्ट 10 से 12% के आसपास डिलीवरी चल रहा है, लेकिन वॉल्यूम बहुत बड़ा है। इसका मतलब सिर्फ ऑपरेटर जो है, जिसको आप कहेंगे intraday ऑपरेटर्स, वो सिर्फ इसको गाइड कर रहे हैं। इसलिए मैंने इसको लिया है कि कल को अगर मूवमेंट आती है तो आप इसका अप मूव का फिर से बेनिफिट ले सकते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करेंगे, हम इंफ्राटेल को बाय करेंगे 186 के ऊपर। स्टॉप लॉस आपका रहेगा 188 का, फर्स्ट टारगेट 190 रहेगा और सेकंड, सॉरी, फर्स्ट टारगेट 188 का और सेकंड टारगेट 190 का रहेगा। लेकिन अगर इंफ्राटेल अब थोड़ा सा हो सकता है ऑपरेटर्स ने पॉजिटिव नोट डाल दिया हो सबके मन में, and if people start buying they will start selling. तो अगर वो ब्रेक करता है 182 को, sell it with a stop loss of 184, our first target 180, second target 178 का रहेगा।
अगला है हमारा आईजीएल का, सेम आईजीएल में भी है, ठीक है। अगर आप नोटिस करेंगे तो आईजीएल के पास में वैसे भी 500 का एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस नजर आ रहा है और यहाँ से देखिए कि कितना बड़ा मूवमेंट है, ऑलमोस्ट 300 से लेके 500 तक आ चुका है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। Okay, and because of that I am picking IGL once again for tomorrow. IGL को हम बाय करेंगे अगर वो 500 को क्रॉस कर लेता है, उसके बाद फिर वो 525 का टारगेट अचीव करेगा। स्टॉप लॉस रहेगा 495 का, फर्स्ट टारगेट रहेगा 505 का, सेकंड टारगेट रहेगा 510 का। लेकिन अगर आईजीएल ब्रेक करता है 490 को, sell it with stop loss of 495, first target रहेगा 485 का, सेकंड टारगेट रहेगा 480 का। एंड गाइज अगर ये हर चीज़ आप सीखना चाहते हैं, which means chart को कैसे रीड करते हैं, स्टॉक को कैसे सिलेक्ट करते हैं, आपने डेटा को कैसे आपको इंटरप्रेट करना है, न्यूज़ को कैसे इंटरप्रेट करना है, सपोर्ट रेसिस्टेंस बिना किसी टूल के कैसे आइडेंटिफाई करना है, अपनी स्ट्रेटजीज को कैसे बिल्ड करना है, कैसे उसको प्रॉफिटेबल बनाना है, then you can join us on to our online technical course. And if you want to know more about that, आप हमें कॉल या व्हाट्सएप करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं और 9711411007 पर। गाइज अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे यूट्यूब चैनल को तो जाके उसको सब्सक्राइब कीजिए, सो that जो भी वीडियो हम आपको बनाते हैं आपके लिए उस सब के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। अमर राजा बैटरी हमारा अगला पिक है। अमर राजा बैटरी को अगर ध्यान से देखेंगे तो दस लास्ट के 10 सेशन देखिए वो उसी रेंज में ट्रेड कर रहा है और अगर इस रेंज को ब्रेकआउट होगा तो एक अच्छी बड़ी मूवमेंट हमें देखने को मिलेगी जो कि अप साइड की तरफ होगी। तो हम अमर राजा बैटरी को बाय करेंगे अगर ब्रेकआउट होगा 573 के ऊपर, 568 का स्टॉप लॉस रहेगा, फर्स्ट टारगेट 577, सेकंड टारगेट रहेगा 583 का। And if in case Amara Raja battery break 563, sell it with a stop loss of 568, first target 550, five, uh, 558 का रहेगा, सेकंड टारगेट 553 का रहेगा। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, ऑप्शन ट्रेडर कौन होता है? जो निफ्टी बैंक निफ्टी को ट्रेड करता है। तो नेकेड ऑप्शंस में आपके पास में 80-20 का रेशियो रहता है, 80% you will grow, 20% you will lose. लेकिन अगर आप ऑप्शंस में आते हैं, Options Strategies में आते हैं, तो वो ऑपोजिट हो जाता है। हाँ, अनलिमिटेड प्रॉफिट नहीं होगा, ये बात कंफर्म होती है। Okay, but you will know that okay आपका प्रॉफिट और लॉस रेशियो क्या रहेगा, और without any headache, without any tension आप उनको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, because आपको पता है मार्केट कहीं भी जाएगा आपका प्रॉफिट लॉस इससे ज़्यादा नहीं होगा। ओके, और, अ, अगर आप ये सब कुछ सीखना चाहते हैं तो आपके पास में नंबर है, आप उस पर व्हाट्सएप करके हमसे। चलिए बात की नहीं की हैं, क्योंकि 12 पॉइंट्स ही चेंज हुआ है, विच मीन्स अगर हम वापस उसकी बात करें, जैसे आज दोनों टारगेट हिट करके ऊपर से नीचे आया है, 439 का शायद हाई बनाया था, वहां से नीचे आया है, विच मीन्स अगर निफ्टी कल को वापस अगर 93 को ब्रेक करेगा, बाई कीजिएगा, 90 टू 70 का स्टॉप लॉस रखकर, first target once again 9400, second target रहेगा 9450 का। लेकिन अगर वो ब्रेक करता है सॉरी 9190 को, तो सेल कीजिएगा, स्टॉप लॉस 9220 का रहेगा, फर्स्ट टारगेट 9100 रहेगा, सेकंड टारगेट इसमें आपका 9050 का रहेगा। बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी वीक है, एक्सिस बैंक का बुरा रिजल्ट आया, आरबीएल बैंक का बुरा थोड़ा सा रिजल्ट बुरा आया। बात कोटक बैंक की, तो अब तो उम्मीद ये जताई जा रही है कि कोटक बैंक का रिजल्ट भी थोड़ा सा वीक ही आएगा। तो अगर ऐसा रहा तो बैंक निफ्टी पूरे मार्केट को नीचे लेके जाएगी। तो अगर बैंक निफ्टी को आपको बाय करना है इंट्राडे के लिए, तो आप बाय करेंगे 19,100 के ऊपर, 19,030 का स्टॉप लॉस रखकर, first target 19,300, second target 19,400 का रहेगा। And if bank Nifty break 18,850, sell it with a stop loss of 18,930। पहला टारगेट इसमें निकल के आएगा 18,700 का, और जो सेकंड टारगेट निकल के आएगा 18,500 का होगा। और गाइज जाने से पहले सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को। कोई भी आपका क्वेश्चन आता है, do write them in the comment box, I will be happy to answer all of them. और अगर आपको हमें ज्वाइन करना हमारे Telegram Channel पे फॉर द लाइव सपोर्ट, तो या तो आप करेंगे Voodoo Trainings आपको मिल जाएगा, अदरवाइज उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वेबसाइट पे अवेलेबल है, और कुछ और जो लिंक्स हैं वो अवेलेबल हैं वेबसाइट पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, and those are for account opening. And guys, if in case you have any question, do write them in the comment box. I will see you to my next video. Have a nice day, take care.